नमस्कार दोस्तों मैं संतोर स्वाय मोर्या बी एनस कोट फार्म से दोस्तों अब आपके बक्री के बच्चे का वजन बढ़ेगा डबल रफ्तार से यानि की बक्री के बक्चे को लेक्टोगेन लेक्टोजीन पाउडर पिलाने के फायदे इसके बारे में हम जानेंगे इसके बनाने का बिधी पिलाने का तरीका इस बक्री के बच्चे को कितना पिलाना है यह सब हम जानेंगे तो आप बनाने के बिधी को नहीं समझ पाएंगे जैसे कि इदर देखिए यह बक्री का बच्चा बठा हुआ है और यह आज चार-पाच दिन का हो गया है तो अब इसको कि पेचिस से 50 लुख पीता है इसका पैट भर जाता है तो इस बिच्छे को दूढ़ पेचिन भर जाता है अगर मां के पास दूढ़ नहीं बताओंगा व्रहीं तो तरीके से तो या जैसे कि मैंने कहा मा को दूध नहीं है या बत्करी ने जादे कॉंटटी में बच्चों को जनम दिया है अब उसका दूध कम पड़ रहा है तब आप पिला सकते हैं लेकिन ये आपको देखना पड़ेगा कि ये बच्चा एक दिल में या एक टाइम में एक ट कितना दोध पीता है उस हिसाब से आपको वह पिलाना है आपको और जैसे कि एक बच्चा देखिए ये बच्चा है अगर इसको पिलाना है तो कितना है इसको मैं पिलाता हूं ये जो है कि लगभग 90-100 ml एक टाइम में पी जाता है और इसको पिलाने के जिरूद ने ये देखिए अडर देखिए थन देखिए बड़िया अभी मैंने इसको चुकी दूद निकाला है तो दूद थोड़ा सा इसमें कम हो गया अभी और साम तक बच्चा पिएगा आराम से चुकी दूद ज्यादा जब अडर टाइट हो जाता है थोटे बच्चे जो चार-पास अगरा ग्रोथ नहीं हो रहा है वजन नहीं बढ़ रहा है बकरी अधर भरपुर मात्र में पी रहा है उसके बावजूद दिवारे में कर दिए लिव अटानिक दिए इसके बाद भी नहीं बढ़ रहा है आपको लेना है लेक्टोजेन पाउडर और ये पाउडर बहुत ही बढ़िया है दोस्तों इससे बकरी के बच्चे का वजन बहुत जल्दी बढ़ता है यानि एक तरीके से कहें कि double growth होता है मा के दूस्त से ज्यादा अगर मा का दूद्धी बच्चा पी रहा हो भी पी रहा है तो और भी अच्छा इंदर एक श्पून इस चमस बच्रल और तीस ग्राम यानि कि एक चम्मस का वो डोज होता है जो कि 30 ml पानी में मिला जाता है एक स्पून एक चम्मस आपको पानी में मिलाना है मिलाने के बाद आपको अच्छे से हिला देना है उसको मिक्स कर देना है उसके बाद रख देना है उसको पानी ठंडा होना है पानी मतलब इतना भी ठंडा ना हो पा आप उसको पिलाए और एक बिशेज ध्याम देनेवाली बात है। यह उतना ही बनाए जितना बच्चा पीता है। अगर आपने बनाया और बच गया तो दोबारा उसको नही पिलाना है। वो आपको फीक देना है फिर आपको जब उसी दिन दूसरी बार पिलाना है आप हमेशा ताजा और फ्रिस बनाएं इससे क्या है कि आपके बक्री के बच्चे का ग्रोथ होगा और जो बस जाता है वो ना रखें वो चुकि खराब हो जाता है कमपनी भी यहीं कती है तो और मुझे बहुत बड़ियां ग्रोथ और बहुत बड़ियां रियार्ट मिला है तो बीड़िये फृश् filled fair झानखार देने से पहले खुद जानना पड़ता है और उसका प्रिटिकल करना पड़ता है चुकि लोगों के बहुत सारे कमेंट और मैसेज आ रहे थे कि सरदी ये पिला सकते हैं नहीं हाँ तो भई आप अपने बकरी के बच्चे को लेक्टोजेन पाउडर पिला सकते हैं और इसके बहुत ही फायदे है आपके बकरी का बच्चा का होजन बढ़ेगा और देखिए ले नमबर लेना है आपको और यह 400 एमल का पैकेट आता है आप उसको लीजिए लेने के बाद अपने बकरी के बच्चे को पिलाए अच्छा खासा बढ़िया ग्रोथ है और आप हमेंसा ही कोशिस करें एक महीने दो महीने तक के बच्चों को पिलाए तीन महीने के बाद वह बढ़ेगा तो दोस्तों चोटा जानकारी था जानकारी अगर अच्छी लगी हो ते बढ़ियों को लाइक कर देना और चानल पर नया है चैनल को शेर और सप्प्राइब पर देना वीडियो देखने के धन्यवाद नमस्कार